हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola E forty Android mobile phone में ring vibration setting को आप कैसे इनेबल कर सकते हैं और ये setting जो है इनेबल करने के बाद काम कैसे करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में setting पेज ओपन कर लेना है। setting पेज ओपन कर लेंगे तो आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है vibration एंड हैप्टिक स्ट्रेंथ का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको जो है इस पेज में ring vibration का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर ring vibration के इस पेज में आने के बाद आपको जो है ये setting ऑन के ऊपर सिलेक्ट करनी है। ऑन पे सिलेक्ट करने पे ये जो है setting इनेबल हो जाती है आपकी ring vibration. अब ये setting काम कैसे करती है इनेबल होने के बाद, ठीक है। तो यहाँ पर जो है जब भी आपके मोबाइल फ़ोन पे कोई भी इनकमिंग कॉल आएगा तो आपका मोबाइल फ़ोन रिंग होने के साथ साथ वाइब्रेट भी करेगा, ठीक है। तो ये setting जो है इनेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है आपके Motorola E forty Android mobile phone में। अब मैं आपको ये setting ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ ताकि आप अपने मोबाइल फ़ोन में इसे ईजिली ढूंढ सकें, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो है सबसे पहले तो अपने मोबाइल फ़ोन में setting पेज ओपन कर लेना है। setting पेज ओपन कर लेंगे तो आपको सबसे ऊपर ये सर्च setting का ऑप्शन नज़र आता है। सर्च setting पे आपको इसे टैप करना है और यहाँ पर आपको जो है ring vibration यहाँ पर आपको टाइप कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है ring vibration यहाँ पर टाइप कर देते हैं। ये देखिए नीचे की साइड में ring vibration का ऑप्शन आ गया, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्टली जो है ring vibration की इस setting में लाकर छोड़ देगा, ठीक है। जैसे मेरा फ़ोन मुझे यहाँ पर लेकर आ चुका है ring vibration की setting में, ठीक है। तो ये मैंने एक आपको शॉर्टकट तरीका बता दिया है कि कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन में इस setting को शॉर्टकट तरीके से ढूंढ सकते हैं। जो मैंने इससे पहले प्रोसेस बताया था वो स्टेप बाय स्टेप बताया था, ठीक है। तो इस setting का यूज़ ज़रूर करके देखें।